हेलो दोस्तों, Madhya Pradesh के नंबर वन चैनल स्टडी यूनिवर्स में आपका स्वागत है। आज है 9 मई 2019 और यह हमारी एक सौ उनचासवीं क्लास है। 12 इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपोर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपोर्टेंट फैक्ट हम आपको बताते हैं तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। Question number question number first, हाल ही में लॉरेंटिनो कर्टिजो कहां के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है पनामा। हाल ही में लॉरेंटिनो कर्टिजो पनामा के नए राष्ट्रपति बने हैं। दोस्तों, इन्होंने हाल ही में यहाँ के राष्ट्रपति चुनावों में जीत हासिल की है, जिसके कारण यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं लॉरेंटिनो कर्टिजो। दोस्तों, अब बात आई है पनामा की, तो आपको मैप में पनामा के बारे में बता दें। मैप में ये जगह पनामा को दर्शाती है। पनामा की जो राजधानी है वह है पनामा सिटी और पनामा की करेंसी है बॉलबुआ या यूएस डॉलर। पनामा के प्रेसिडेंट हैं जुआन कार्लोस बरेला और पनामा के राष्ट्रपति यही बने हैं लॉरेंटिनो कर्टिजो। तो दोस्तों, इतना आपको पनामा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 7 मई। हाल ही में 7 मई को विश्व अस्थमा दिवस मनाया गया है। दोस्तों, यह दिवस मई महीने के पहले मंगलवार को मनाया जाता है। इसका आयोजन ग्लोबल इंटर्नशिप फॉर अस्थमा द्वारा किया जाता है। दोस्तों, इसका पहला आयोजन उन्नीस सौ अंठानवे यानी 1998 में किया गया था। अस्थमा एक श्वसन संबंधी रोग है और यह किसी भी एज के लोगों को हो सकता है। तो दोस्तों, इतना आपको विश्व अस्थमा दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में पी आर रामचंद्र मेमन किस राज्य के मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है छत्तीसगढ़। हाल ही में रामचंद्र मेमन छत्तीसगढ़ के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। दोस्तों, ये छत्तीसगढ़ के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। इन्होंने राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने रायपुर में राज्य भवन में इन्हें शपथ दिलाई है मुख्य न्यायाधीश पद की। दोस्तों, आपको बता दें, छत्तीसगढ़ जो उच्च न्यायालय है वह बिलासपुर में स्थित है।
आपको बता दें, ओल्ड चीफ जस्टिस से अजय कुमार त्रिपाठी और उनकी जगह पी रामचंद्रन मेमन को यहाँ का मुख्य न्यायाधीश बनाया गया है। दोस्तों, अब बात आई है छत्तीसगढ़ की, तो आपको मैप में छत्तीसगढ़ के बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह छत्तीसगढ़ को दर्शाती है। छत्तीसगढ़ की स्थापना 1 नवंबर 2000 को की गई थी Madhya Pradesh से अलग करके। छत्तीसगढ़ की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल, छत्तीसगढ़ की मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल और छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। तो दोस्तों, इतना आपको छत्तीसगढ़ के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे वीके कृष्ण मेमन अवार्ड प्रदान किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जीडी रॉबर्ट गोविंद। हाल ही में जीडी रॉबर्ट गोविंद को यह वीके कृष्ण मेमन अवार्ड दिया गया है। ये साउथ अफ्रीका के पत्रकार हैं। यह मेमन अवार्ड उत्कृष्ट पत्रकारिता के लिए प्रदान किया जाता है। आपको बता दें, यह award VK Krishna Menon award foundation द्वारा प्रदान किया जाता है। दोस्तों, बीके कृष्ण मेमन एक स्वतंत्रता सेनानी थे और ये यूके में भारत के पहले उच्चायुक्त रहे थे। तो इतना आपको वीके कृष्ण मेमन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन माली के प्रधानमंत्री बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है बोबुआ सिस्से। हाल ही में बोबुआ सिस्से माली के प्रधानमंत्री बने हैं। दोस्तों, सैमुअल लुओ बोबैया मेगा ने यहाँ के प्रधानमंत्री पद से अभी हाल ही में इस्तीफा दिया था और इनकी जगह हाल ही में बोबुआ सिस्से को प्रधानमंत्री चुना गया है। दोस्तों, आपको बता दें, कुछ कारणों की वजह से यहाँ के प्रधानमंत्री जिनका नाम सोमोलुआ मेगा था, इन्होंने इस्तीफा दिया था। अब बात आई है दोस्तों माली देश की, तो आपको इसके बारे में बता दें मैप में। मैप में ये जगह माली को दर्शाती है। माली की राजधानी है बमाको और करेंसी है वेस्ट अफ्रीकन फ्रैंक। माली के राष्ट्रपति हैं एब्राहिम बौबकार किता और माली को स्वतंत्रता 20 जून 1960 को फ्रांस से मिली थी। तो दोस्तों, इतना आपको माली के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh में सीबीएसई टेंथ रिजल्ट में किसने टॉप किया है? तो इसका सही ऑप्शन है आस्था रघुवंशी। हाल ही में आस्था रघुवंशी ने Madhya Pradesh में सीबीएसई रिजल्ट टेंथ में टॉप किया है। दोस्तों, ये Madhya Pradesh के रतलाम की रहने वाली हैं और इन्होंने 500 में से चार सौ संतानवे अंक लेकर Madhya Pradesh में टॉप किया है। दोस्तों, इनका देश में 67वां स्थान है। तो इतना आपको आस्था रघुवंशी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डॉक्टर शफकत मोहम्मद खान ट्रॉफी किसने जीती है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर संभाग। हाल ही में इंदौर संभाग ने शफकत मोहम्मद खान ट्रॉफी जीती है। दोस्तों, इंदौर संभाग ने नर्मदापुरम संभाग को फाइनल में हराकर यह ट्रॉफी अपने नाम की है। आपको बता दें, यह अंतर संभागीय प्रतियोगिता आयोजित की गई थी भोपाल में। दोस्तों, अब बात आई है इंदौर संभाग की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की व्यावसायिक राजधानी के नाम से इंदौर को जाना जाता है। मिनी मुंबई और अहिल्या नगरी के नाम से भी इंदौर को जाना जाता है। दोस्तों, चंबल, क्षिप्रा और खान प्रमुख नदियां हैं इंदौर की। देश का एकमात्र शहर है जहां आईआईएम 2003 में और आईआईटी 2008 में स्थापित किए गए थे। दोस्तों, गेहूं अनुसंधान केंद्र और प्रदेश का एकमात्र डेंटन कॉलेज इंदौर में ही स्थित है। भारत का पहला सोयाबीन वायदा बाजार भी यहीं पर बनाया गया है। दोस्तों, रालामंडल वन्यजीव अभ्यारण्य इंदौर जिले में ही स्थित है। तो इतना आपको इंदौर जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिका में आयोजित dance reality show world of dance show किसने जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है दी किंग्स। हाल ही में दी किंग्स ने अमेरिका में आयोजित वर्ल्ड ऑफ डांस शो जीता है। दोस्तों, आपको बता दें, इस डांस कंपटीशन का यह तीसरा सीजन था। दी किंग्स को इनाम के तौर पर एक मिलियन डॉलर यानी करीब सात करोड़ रुपए दिए जाएंगे। इस टीम में चौदह सदस्य थे और इस ग्रुप के कोरियोग्राफर थे सुरेश मुकुंद। तो दोस्तों, इतना आपको द किंग्स डांस ग्रुप के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में Madhya Pradesh हाई कोर्ट ने श्रम और औद्योगिक न्यायालयों में कितने तबादले किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है पांच। हाल ही में हाईकोर्ट Madhya Pradesh हाईकोर्ट ने श्रम और औद्योगिक न्यायालयों में पांच तबादले किए हैं। अब ये तबादले कौन-कौन से किए हैं आपको इनके बारे में डिटेल में बता दें। पहला जो तबादला किया गया है वह किया गया है श्रम न्यायालय सीधी से। यहां पर पीठासीन अधिकारी कल्पना गौड़ को औद्योगिक न्याय न्यायालय इंदौर भेजा गया है। दूसरा जो तबादला किया गया है वह है श्रम न्यायालय देवास से पीठासीन अधिकारी आत्माराम खेरिया को औद्योगिक न्याय भोपाल भेजा गया है। तीसरा जो ट्रांसफर किया गया है वह औद्योगिक न्यायालय ग्वालियर की किरण वाला पाठक को औद्योगिक न्यायालय जबलपुर भेजा गया है। चौथा जो ट्रांसफर किया गया है वह औद्योगिक न्यायालय भोपाल में पदस्थ सचिन कुमार विजयवर्गीय को औद्योगिक न्यायालय ग्वालियर भेजा गया है। पांचवा जो ट्रांसफर या तबादला किया गया है वह श्रम न्यायालय के ग्वालियर से सीमा श्रीवास्तव को देवास श्रम न्यायालय भेजा गया है। तो ये पांच प्रमुख तबादले Madhya Pradesh हाई कोर्ट ने किए हैं। तो इतना आपको इनके बारे में जरूर याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में देश की नंबर वन एयरगन शूटर कौन बनी है? तो इसका सही ऑप्शन है श्रेया अग्रवाल। हाल ही में श्रेया अग्रवाल देश की number one airgun shooter बनी है। दोस्तों आपको श्रेया अग्रवाल के बारे में बता दें, इन्होंने हाल ही में नेशनल राइफल एसोसिएशन के द्वारा जारी की गई रैंकिंग में शूटिंग में जो जूनियर वर्ग की दस एयर, 10 मीटर एयर राइफल में इन्होंने पहला स्थान हासिल किया है। श्रेया ने 12वीं एशियन चैंपियनशिप में 3 गोल्ड मेडल जीते थे, साथ ही 2 वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2 एशियन रिकॉर्ड भी बनाए थे। दोस्तों ये Madhya Pradesh की जबलपुर की रहने वाली हैं। तो इतना आपको श्रेया अग्रवाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस यूनिवर्सिटी में अंतर्राष्ट्रीय खूबियों वाला स्विमिंग पूल बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। हाल ही में इस जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय खूबियों वाला स्विमिंग पूल बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें इस स्विमिंग पूल की लागत करीब 1 करोड़ रुपए है। 10 फीट गहराई है इस स्विमिंग पूल की और 25 फीट लंबाई है। 7 लेयर पूल भी बनाए गए हैं। दोस्तों इसे बनाने का उद्देश्य खेल सुविधाओं को बढ़ाना है जबलपुर में। दोस्तों इस स्विमिंग पूल को बैक्टीरिया मुक्त बनाने के लिए 3 फिल्टर सिस्टम भी लगाए गए हैं। और आपको पता ही होगा जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय यह एक कृषि विश्वविद्यालय है और यह जबलपुर में स्थित है। तो इतना आपको इस विवि के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले नेता कौन बने हैं? जिसका सही ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। यह विश्व में सबसे ज्यादा फॉलो किए जाने वाले दूसरे नेता बने हैं। आपको बता दें हाल ही में digital market framework S E M rush ने मोदी जी के फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर कुल 110 मिलियन फॉलोअर देखे हैं। विश्व में पहले स्थान पर यूएसए के राष्ट्रपति जो पूर्व राष्ट्रपति हैं वह बराक ओबामा हैं और दूसरे नंबर पर हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी।
दोस्तों, अब नरेंद्र मोदी जी की बात आई है तो आपको इनके बारे में एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, ये भारत के चौदहवें प्रधानमंत्री हैं और इन्हें प्रधानमंत्री की शपथ हमारे पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने दिलाई थी। तो इतना आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज का क्वेश्चन है, Madhya Pradesh के किस जिले में team one nation netball championship में पहुंची है? तो इसका ऑप्शन आप टिक या कमेंट बॉक्स में दें। दोस्तों, जो कल क्वेश्चन था उसका आंसर बहुत से लोगों ने सही दिया है और उसका आंसर था उज्जैन। आप कल का वीडियो देखें और वो प्रीवियस डे का क्वेश्चन भी सॉल्व करें। तो आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल से कोई भी जुड़ी जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। और हमारी एक और सीरीज जिसमें हम Madhya Pradesh के 30 इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आते हैं वो भी लॉन्च की गई है, तो आपको ये वीडियो जरूर देखना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Have a nice day.